ओम शांति। सुनते हैं 15 फेब 2000 की Avyakt Murli. आज की मुरली की टाइटल है मन को स्वच्छ बुद्धि को क्लियर रख, डबल लाइट फरिश्ते स्थिति का अनुभव करो। आज की मुरली में चार क्वेश्चन है। नंबर वन, ब्रह्मा बाबा का विशेष क्या संस्कार देखा? नंबर टू, स्वच्छ मन किसे कहते हैं? नंबर थ्री, कौन सी स्मृति को नेचर बनाना है? लास्ट, लास्ट घड़ी का पेपर कितने समय का है, उसके लिए क्या अभ्यास करना है? हम्म? तो बाबा ने आज खासकर समस्या मुक्त होने के लिए बाबा ने कहा, जो इतना बड़ा वर्षा बाबा ने दिया है ना सर्वशक्तियों का, उनको समय पे कार्य में लगाओ और सर्वशक्तियों को इमर्ज करो, तो फिर क्या होगा, फिर समस्या मुक्त बन जाएंगे। <laughs> और स्वच्छ मन, स्वच्छ मन, तन तो रखते हो स्वच्छ, मन भी स्वस्थ। तो सुनते हैं 15 फरवरी 2000 की मुरली। आज बाप दादा अपने स्वराज अधिकारी बच्चों को देख रहे हैं। स्वराज्य ब्राह्मण जीवन का जन्म सिद्ध अधिकार है। बाप दादा ने हर एक ब्राह्मण को स्वराज्य के तख्त नशीन बना दिया है। स्वराज्य का अधिकार जन्मते ही हर एक ब्राह्मण आत्मा को प्राप्त है। जितना स्वराज्य स्थित बनते हो उतना ही अपने में लाइट और माइट का अनुभव करते हो। बाप दादा आज हर एक बच्चे के मस्तक पर लाइट का ताज देख रहे हैं। जितने आप अपने में माइट धारण किए उतना ही नंबरवार लाइट का ताज चमकता है। बाप दादा ने सभी बच्चों को सर्वशक्तियां अधिकार में दी। हर एक मास्टर सर्वशक्तिवान है, परंतु धारण करने में नंबरवार बन गए। बाप दादा ने देखा कि सर्वशक्तियों की नॉलेज भी सब में, धारणा भी है, लेकिन एक बात में अंतर पड़ जाता है। कोई भी ब्राह्मण आत्मा से पूछो, हर एक शक्ति का वर्णन भी बहुत अच्छा करेंगे, प्राप्ति का वर्णन भी बहुत अच्छा करेंगे, परंतु अंतर यह है कि जिस समय पर जिस शक्ति की आवश्यकता है उस समय पर वह शक्ति कार्य में नहीं लगा सकते। समय के बाद महसूस करते हैं शक्ति की आवश्यकता थी। बाप दादा बच्चों को कहते हैं सर्व शक्तियों का वर्षा इतना शक्तिशाली है जो कोई भी समस्या आपके आगे ठहर नहीं सकती। समस्या मुक्त बन सकते हो। सिर्फ सर्व शक्तियों को इमर्ज रूप में स्मृति में रखो और समय पर कार्य में लगाओ। इसके लिए अपने बुद्धि की लाइन क्लियर रखो।
जितनी बुद्धि की लाइन क्लियर और क्लीन होगी, उतना निर्णय शक्ति तीव्र होने के कारण जिस समय जो शक्ति की आवश्यकता है वह कार्य में लगा सके। क्योंकि समय के प्रमाण बाप दादा हर एक बच्चे को विघ्न मुक्त, समस्या मुक्त, मेहनत के पुरुषार्थ मुक्त देखने चाहते हैं। बनना तो सबको है ही, लेकिन बहुत काल का यह अभ्यास आवश्यक है। ब्रह्मा बाबा का विशेष संस्कार देखा, तुरंत दान महापुण्य। जीवन के आरंभ से हर कार्य में तुरंत दान भी, तुरंत काम भी किया। ब्रह्मा बाप की विशेषता, निर्णय शक्ति सदा फास्ट रही। तो बाप दादा ने रिजल्ट देखा, सबको साथ तो ले ही जाना है। बाप दादा के साथ चलने वाले हो ना, या पीछे पीछे चलने वाले हो? <laughs> हम्म। जब साथ चलना ही है तो फॉलो ब्रह्मा बाप, कर्म में फॉलो ब्रह्मा बाप, और स्थिति में निराकारी शिव बाप को फॉलो करना है। फॉलो करना आता है ना? डबल विदेशियों को फॉलो करना आता है? फॉलो करना तो सहज है ना। जब फॉलो ही करना है तो क्यों, क्या, कैसे यह समाप्त हो जाता है। और सबको अनुभव है कि व्यर्थ संकल्प के निमित्त यह क्यों, क्या, कैसे ही आधार बनते हैं। फॉलो फादर में यह शब्द समाप्त हो जाता है। कैसे नहीं, ऐसे। बुद्धि फौरन जज करती है, ऐसे चलो, ऐसे करो। तो बाप दादा आज विशेष सभी बच्चों को, चाहे पहली बार ही आए चाहे पुराने हैं, यही इशारा देते हैं कि अपने मन को स्वच्छ रखो। बहुतों के मन में अभी भी व्यर्थ और नेगेटिव के दाग छोटे बड़े हैं। सुनी रिजल्ट 2000 में थी <laughs> पर अभी तक भी है। हम्म बाबा ने कहा छोटे बड़े दाग, बाबा ने कहा ये सभी में कहीं ना कहीं हैं जो बाप दादा ने देखा। तो बाबा ने कहा इसके कारण पुरुषार्थ की श्रेष्ठ स्पीड, तीव्र गति में रुकावट आती है। बाप दादा सदा श्रीमत देते हैं, बड़े ध्यान से सुनना क्या श्रीमत देते हैं, कि मन में सदा हर आत्मा के प्रति शुभ भावना और शुभ कामना रखो, यह है स्वच्छ मन। अपकारी पर भी उपकार की वृत्ति रखना, यह है स्वच्छ मन।
स्वयं के प्रति व अन्य के प्रति व्यर्थ संकल्प आना यह स्वच्छ मन नहीं है। तो स्वच्छ मन और क्लीन और क्लियर बुद्धि, जज करो अपने आप को, अटेंशन से देखो, ऊपर ऊपर से नहीं, ठीक है ठीक है नहीं, सोच के देखो। मन और बुद्धि स्पष्ट है, श्रेष्ठ है, तब डबल लाइट स्थिति बन सकती है। बाप समान स्थिति बनाने का यही सहज साधन है और यह अभ्यास अंत में नहीं, बहुत काल का आवश्यक है। तो चेक करना आता है, अपने को चेक करना, दूसरे को नहीं करना। बाप दादा ने पहले भी हंसी की बात बताई थी कि कई बच्चों की दूर की नज़र बहुत तेज है और नज़दीक की नज़र कमज़ोर है, इसलिए दूसरे को जज करने में बहुत होशियार, अपने को चेक करने में कमज़ोर नहीं बनना। बाप दादा ने पहले भी कहा, जैसे अब ये पक्का हो गया मैं ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी हूं, चलते फिरते सोचते हम ब्रह्मा कुमारी हैं, हम ब्रह्मा कुमार ब्राह्मण आत्मा है। ऐसे अब ये नेचुरल स्मृति और नेचर बनाओ क्या कि मैं फरिश्ता। अमृत वेले उठते पक्का करो मैं फरिश्ता परमात्म श्रीमत पर नीचे साकार तन में आया हूं, सभी को संदेश देने के लिए, श्रेष्ठ कार्य करने के लिए। कार्य पूरा हुआ और अपने शांति की स्थिति में फिर स्थित हो जाओ। वाह, ऊंची स्थिति में चले जाओ। एक दो को भी फरिश्ते स्वरूप में देखो, एंजल। आपकी वृत्ति दूसरे को भी धीरे धीरे फरिश्ता बना देगी, आपकी दृष्टि दूसरे पर भी प्रभाव डालेगी। यह पक्का है कि हम फरिश्ते हैं। फरिश्ता भव का वरदान सभी को मिला हुआ है ना। एक सेकंड में फरिश्ता अर्थात डबल लाइट बन सकते हो। एक सेकंड में, मिनट में नहीं, दस सेकंड में नहीं, एक सेकंड में सोचा और बना। ऐसा अभ्यास है। अच्छा, जो एक सेकंड में बन सकते हैं, दो सेकंड नहीं, एक सेकंड में बन सकते हैं, वह एक हाथ उठाओ, एक हाथ की ताली बजाओ, बन सकते हैं। ऐसे ही नहीं हाथ उठाना। डबल फॉरेनर नहीं उठा रहे हैं, टाइम लगता है क्या? अच्छा, जो समझते हैं कि थोड़ा टाइम लगता है, एक सेकंड में नहीं, थोड़ा टाइम लगता है, वह हाथ उठाओ। बहुतों ने हाथ उठाया, अच्छा है, लेकिन लास्ट घड़ी का पेपर एक सेकंड में आना है, ध्यान से सुन लो <laughs> बाबा की बात।
हाँ, फिर क्या करेंगे? अचानक आना है और सेकंड का आना है। हाथ उठाया कोई हर्जा नहीं, महसूस किया यह भी बहुत अच्छा, परंतु यह अभ्यास करना ही है, करना ही पड़ेगा, करना ही है। यह अभ्यास बहुत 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 आवश्यक है। चलो फिर भी बाप दादा कुछ टाइम दे देते हैं। कितना टाइम चाहिए? 2000 तक चाहिए? 21वीं सदी तो आप लोगों ने चैलेंज किया, ढिंडोरा पीटा है, याद है? <laughs> चैलेंज किया ना, गोल्डन एज दुनिया आएगी या वातावरण बनाएंगे, चैलेंज किया है ना। तो इतने तक तो बहुत टाइम है। जितना सौ पर अटेंशन दे सको, हम्म, दे सको भी नहीं, देना ही है। <laughs> तो यह अभ्यास करो, कुछ भी हो, क्या भी कर रहे हो, लेकिन यह भी पता ही नहीं पड़े कि मैं सोल कॉन्शियस पावरफुल स्थिति में नेचुरल हो गया हूं। एक सेकंड में सोल कॉन्शियस में टिक जाना, फरिश्ते में, फरिश्ता स्थिति भी नेचुरल होनी चाहिए। जितनी अपनी नेचर फरिश्तेपन की बनाएंगे तो नेचर स्थिति को नेचुरल कर देगी। तो बाप दादा कितने समय के बाद पूछे, कितना समय चाहिए? हम्म, जयंती बोलो, कितना समय <laughs> चाहिए? जयंती दीदी सामने बैठी होंगी बाबा के। फॉरेन की तरफ से आप बोलो <laughs> कितना समय फॉरेन वालों को चाहिए? जनक बोलो, दादी जी ने कहा है आज की आज होगी, कल नहीं। अच्छा, अगर आज की आज है तो अभी अभी फरिश्ते हो गए ना, फिर तो हो जाएंगे नहीं। अगर जाएंगे तो कब तक? हम्म? बाप दादा ने आज ब्रह्मा बाप का कौन सा संस्कार बताया? कौन सा संस्कार बताया? तुरंत दान महापुण्य। बाप दादा का हर एक बच्चे से प्यार है ना। ऐसे ही समझते हो कि एक बच्चा भी कम नहीं, नंबरवार क्यों? सभी नंबर वन हो जाएं तो कितना अच्छा है। अच्छा, आज बहुत ग्रुप्स आए हैं ना, तो बाबा ने खास कहा तुरंत दान महापुण्य, जो करना है फट कर डालो। अच्छा, चारों ओर के देश विदेश के साकार स्वरूप में या सूक्ष्म स्वरूप में मिलन मनाने आए सर्व स्वराज्य अधिकारी आत्माओं को सदा इस श्रेष्ठ अधिकार को अपने चलन और चेहरे से प्रत्यक्ष करने वाले विशेष आत्माएं सदा बाप दादा को हर कदम में फॉलो करने वाले, सदा मन को स्वच्छ और बुद्धि को क्लियर रखने वाले, ऐसे तीव्र पुरुषार्थी आत्माओं को सदा साथ रहने और साथ चलने वाले डबल लाइट बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो बाबा ने कितना सुंदर कहा, बार बार प्रैक्टिस, नेचुरल प्रैक्टिस, फरिश्ता, सोल कॉन्शियस, फरिश्ता, जब चाहूं उड़ जाऊं, जब चाहूं आऊं। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।